उत्रपरदेश के अम्रोहा में खून का रिष्टा कलंकित हुआ है चोटे भाई ने बड़े भाई की गंडासी से गर्दन काट कर उसे मोत के घाट उतार दिया पूलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटन के लिए भिजवा दिया है आपको बता दे कि अम्रोहा के गाउं पोरारा निवासी रामकेश पैंतिस वरश की गाउं में ही दुकान बनी हुई थी जिस पर कपजा करने के उदेशे से छोटे भाई भगवान दास ने समान रखना शुरू कर दिया जिसका विरोध करने पर छोटे भाई भगवान दास ने रिष्टो को कलंकित करते हुए बड़े भाई रामकेश की गर्दन पर गंडासी से प्रहार करते हुए उसको मोत के घाट उतार दिया देखते ही देखते लोगों की भीर जमा हो गई जहां लोगों ने पूलिस को इसकी सूचना दी वही आनन फानन में पुलिस भी मोके पर पहुँची वही चोंकी इंचार्च अमित कुमार मान ने भारी पुलिस बल के साथ मिरितक के शब को कबसे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीज दिया सुचना पर आदमपूर थाना अध्यक्ष पंकज वर्मा भी मोके पर पहुँच गए नई हत्या रोपी भगवान रंगे हातों गिरफतार कर लिया गया साथ ही हत्या में परियोग किया गया एक काटने वाला गंडासा भी बरामत कर लिया गया जिसमें थाना ध्यक्ष पंकज कुमार वर्मा ने बताया कि गाउं में बनी दुकान को लेकर दोनों भाईयों में विवाज चल रहा था जिसको लेकर भगवान दास ने रामकेश की गरदन कार दी और उसकी हध्या कर दी साथ ही आरोपी को मोके से रंगे हातों गिरफतार कर लिया गया अमरोहा से सवादाता बोहमद आसीफ की रिपोर्ट शाहिता रहते हैं देने रखा दिया रगवान भाए में पत्चाने बाला दा नहीं महला पारों सो बूंगे कुछ भी इती बात नहीं हुआ अगेले थे उनके साथ कोई हर गी था हम ही दोनों आदमी थे लिए उनके साथ हैं कौन उनके बच्चे हैं उनके घरवाली हैं मैं पुर्जे महराजबाद है अधम पुर्थाना शेत्र में आज सबेरे पारिबारिक बिवात को लेकर छोटे भाई ने बड़े भाई के उपर ग अधमा भर के उसमार्ण के लिए भेज जया गया है विधिक कारवाई की जा रही है क्या सथ आरवपी को अभी सब पलीस ने पकड़ लिया है अरूपी पकड़ लिया है आला कतल भी ब्रामज हो गया है ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल J.B.D. Banquets लाए है, incredible marriage palace Rajgarana and the finest banquet hall Jyoti Garden world-class catering, centrally air condition, lush green lawns, state-of-the-art lightning a perfect venue for wedding, launching and parties Rajgarana and Jyoti Garden at J.B.D. Banquets Enterprise